आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन है write the function of the following in the human alimentary canal. तो सबसे पहला है सलाइवा, ठीक है। तो जो सलाइवा होता है वो क्या करता है, हमने कुछ खाना खाया और उस खाने के अंदर अगर स्टार्च या कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट होता है तो ये उसे तोड़ के कन्वर्ट कर देता है शुगर में। तो वही रीज़न है कि जब हम ब्रेड को या रोटी को बहुत ज़्यादा च्यू करते रहते हैं तो after a point of time वो मीठा टेस्ट करना शुरू कर देता है थोड़ा थोड़ा। तो वो क्यों होता है? बिकॉज सलाइवा में एक एंजाइम प्रेजेंट होता है सलाइवरी अमाइलेज, या जिसे हम टाइलिन कहते हैं। वो क्या करता है, वो स्टार्च को कन्वर्ट कर देता है शुगर में, ठीक है। तो लिखते हैं saliva has an enzyme called ptyalin, P silent है यहाँ पे, और salivary amylase and converts the starch to sugar, ठीक। अब अगला देखते हैं HCl in stomach। जो हमारा स्टमक होता है उसके अंदर HCl जो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड है वो प्रेजेंट होता है। तो उसका काम क्या होता है, एक तो सबसे पहली चीज़ ये क्या करता है कि जो फ़ूड है ये उसे सॉफ्ट कर देता है, बिकॉज एसिड क्या कर सकता है, किसी भी चीज़ को ये घोल सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से। अगर HCl को हम फर्श पे डाल देते हैं तो फर्श एकदम ही मतलब डिज़ोल्व सा हो जाता है, ठीक है। तो जो ये HCl है ये स्टमक में भी खाने को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट कर देता है। और एक एंजाइम होता है पेप्सिन जो केवल HCl की प्रेजेंस में ही एक्ट कर सकता है, ये उसको एक्ट करने के लिए एक्टिवेट करता है, ठीक है, मतलब ये एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है उसे। तो अब हम लिखते हैं इट सॉफन्स, सॉफन्स मतलब सॉफ्ट कर देता है खाने को, it softens the food and activates pepsin to act upon food. ये पेप्सिन क्या करेगा? ये प्रोटीन्स को फर्दर और स्मॉल कंपोनेंट्स में तोड़ेगा, ठीक है। तो फूड में जितने भी पेप्सिन होते हैं उन्हें और छोटे छोटे कंपोनेंट्स में तोड़ने के लिए हमें इसकी ज़रूरत होती है और ये कब एक्ट करता है? केवल HCl की प्रेजेंस में, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगला है Bile juice. तो Bile juice क्या करता है? जैसे फैट्स को भी डाइजेस्ट होना है तो फैट्स को डाइजेस्ट करने के लिए हमें Bile juice की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। So bile juice breaks down the fat जो हमारे खाने में प्रेजेंट होते हैं in the form of large globules. तो अब हम यहाँ क्या लिखेंगे? It breaks down the fat present in our food. Bracket में लिख लेते हैं fat is present in the form of large fat globules. ठीक। अब अगला है Villi. जो ये Villi होता है this is present in the small intestine. और ये Villi क्या होते हैं? ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं। जैसे सपोज ये स्मॉल इंटेस्टाइन का सरफेस है तो उस पर ये ऐसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होंगे जो स्मॉल इंटेस्टाइन का सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं। अब सरफेस एरिया बढ़ गया तो अब्जॉर्प्शन खाने का और अच्छे तरीके से होगा, ठीक है। So they increase the surface area of small intestine and hence increase the absorption. ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।